नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन इसरो ने रविवार को सुबह नौ बजकर अठारह मिनट पर देश का नया रॉकेट लॉन्च कर दिया। लॉन्चिंग आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा स्थित सतीश धवन स्पेस सेंटर के लॉन्च पैड एक से सफलतापूर्वक की गई। स्मॉल सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल में E O S zero two और आज़ादी सेट सैटेलाइट्स भेजे गए हैं। E O S zero two एक अर्थ ऑब्जर्वेशन सैटेलाइट है जो 10 महीने के लिए अंतरिक्ष में काम करेगा। इंदौर जिले के महू में सोमवार को कांवड़ यात्रा के दौरान करंट लगने से एक कांवड़िए की मौत हो गई, जबकि तीन जख्मी हो गए। डीजे की धुन पर डांस कर रहे कांवड़िए का हाथ 11000 किलोवाट की बिजली की लाइन से टच हो गया था, जिससे वाहन में करंट फैल गया। करंट लगने से कुछ कांवड़िए वाहन की छत पर ही गिर गए। घटना सिमरोल थाना क्षेत्र की है। खरगोन जिले के बड़वा में काटकूट के पास सुकड़ी नदी में रविवार को आई बाढ़ में तेरह लग्जरी कारें बह गई। रविवार देर रात ग्रामीणों की मदद से नौ गाड़ियां निकाली जा चुकी थी। शेष चार गाड़ियां सोमवार सुबह निकाली गई। तीन गाड़ियां तो बहते हुए दो किलोमीटर आगे निकल गई थी। ये लोग नदी में पार्टी मना रहे थे। सावन के आखिरी सोमवार बाबा महाकाल की शाही सवारी ठाट बाट से निकली। उज्जैन में बाबा महाकाल ने चंद्रमौलेश्वर स्वरूप में भक्तों को दर्शन दिए। नगरवासियों ने फूलों की वर्षा कर राजाधिराज का स्वागत किया। मंदिर के मुख्य द्वार पर सशस्त्र पुलिस जवानों ने बाबा महाकाल को सलामी दी। पूजा अर्चना के बाद भगवान भक्तों से मिलने निकले। भगवान महाकाल को शिप्रा के जल से स्नान कराया गया। इसके बाद सवारी गोपाल मंदिर पहुंची। यहाँ हरिहर का मिलन हुआ। इसके बाद सवारी वापस महाकाल मंदिर पहुंची। देश की सबसे बड़ी दूरसंचार कंपनी जियो ने करीब 1000 शहरों में 5G सेवाएं शुरू करने की तैयारियां पूरी करने के साथ स्वदेश में विकसित अपने 5G दूरसंचार उपकरणों का परीक्षण भी किया है। रिलायंस इंडस्ट्रीज लिमिटेड ने अपनी वार्षिक रिपोर्ट में कहा है कि उसकी दूरसंचार इकाई जियो ने वित्त वर्ष 2021-22 में अपनी शत प्रतिशत स्वदेशी तकनीक के साथ 5G सेवाओं के लिए खुद को तैयार करने की दिशा में कई कदम उठाए हैं। मध्य प्रदेश में कोरोना के नए मरीजों के साथ बढ़ते मौत के आंकड़े डराने लगे हैं। पिछले छह दिन में चार मरीजों की मौत हो चुकी है। सबसे ज़्यादा टेंशन जबलपुर में है। यहाँ छह दिन में तीन मरीजों ने दम तोड़ा है। प्रदेश में 24 घंटे में एक सौ चौरासी नए संक्रमित मिले हैं। इंदौर में बासठ, भोपाल में इकतालीस, जबलपुर में पंद्रह नए मरीज मिले हैं। महापौर पुष्यमित्र भार्गव ने कहा, इंदौर नगर निगम सदन में ना पक्ष होगा ना विपक्ष होगा, केवल शहर के विकास के लिए सहयोगी पक्ष होगा। दो बार की ओलंपिक पदक विजेता पीवी सिंधु ने सोमवार को फाइनल में कनाडा की मिशेल ली को सीधे गेम में हराकर राष्ट्रमंडल खेलों की बैडमिंटन महिला एकल स्पर्धा का स्वर्ण पदक जीता। तीन दिन बाद रक्षाबंधन का पर्व मनाया जाएगा। इस मौके पर इंदौर के खजराना गणेश की राखी बनकर तैयार है। इस बार राखी की थीम आज़ादी के अमृत महोत्सव के साथ सनातन धर्म के तीर्थ स्थलों के जीर्णोद्धार और उत्थान की झांकी के रूप में दिख रही है।
खजराना गणेश की राखी बनाने का यह सिलसिला पिछले 19 सालों से चला आ रहा है। रक्षाबंधन के दिन ये राखी भगवान गणेश को अर्पित की जाएगी। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।